नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मेरा नाम है डॉक्टर सम्यक धवन, आप देख रहे हो kayakalp global. आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो। आज हम जानेंगे कैसे vitiligo पेशेंट्स को पता चले कि उनके पैचेस के अंदर Recovery आ रही है, क्या वो साइंस हैं Recovery के जो वो देखें जिससे कि उन्हें खुद ही पता चल जाए कि उनके vitiligo पैचेस में Recovery आ रही है कि नहीं। गाइस, मेरा नाम है डॉक्टर सम्यक धवन और मैं हूं आपका एमबीबीएस कंसल्टेंट इस यूट्यूब चैनल पे। आज जो मैं वीडियो लेके आया हूं ये हमारे कॉर्पोरेट ऑफिस से लेके आया हूं। दिल्ली में हमारा कॉर्पोरेट ऑफिस है, हमारा एक ओपीडी है फरीदाबाद में, एक हमारी ओपीडी है लखनऊ अलीगंज में और हमारे दो तीन और भी ऑफिस हैं बाकी जगहों पे। आज जो आप देखेंगे बैकग्राउंड थोड़ा सा डिफरेंट है। रिगार्डलेस आइए बात करते हैं कि कैसे हम पहचान सकते हैं कि हमारे vitiligo के पैचेस में Recovery आ रही है। स्क्रीन पे आप देख रहे हैं एक पेशेंट की बिफोर की फ़ोटो। इन्होंने हमारे से treatment शुरू किया था ऑनलाइन। आप नोटिस करें कि जो बैकग्राउंड है ये कुछ बुक्स वहाँ पड़ी हुई हैं, इन्होंने घर से अपने ये फोटोग्राफ भेजी है, लेग्स की ये फ़ोटो है और डेट है इस पर 24 फरवरी 2024। इसमें जो नोटिस करने वाली बात है, अगर आप जूम करेंगे इस फोटोग्राफ को तो आप पाएंगे कि यहाँ पे जो बाल हैं वो थोड़े से काले हैं। ये इस बात का सिग्निफिकेंस क्या है कि बाल काले हैं? सिग्निफिकेंस ये है, इसका मतलब है कि देखिए जो हमारे स्किन को कलर दे रहा है जो सेल, वही सेल हमारी आंखों को और हमारे बालों को भी कलर दे रहा है, उसे हम कहते हैं मेलानिन पिगमेंट, और वो बनता है मेलानोसाइट से। तो अगर हमारे बाल काले हैं that means कि नीचे स्किन के नीचे वाली लेयर में अभी भी मेलानोसाइट जीवित है, वो अभी भी रंग बनाने की क्षमता रखता है। इसलिए हम ये बार बार बोलते हैं कि जिनके बाल काले होते हैं उनमें Recovery जल्दी आ सकती है। मैं डिस्करेज नहीं कर रहा हूँ उन लोगों को जिनके बाल सफ़ेद हैं, मैं बस ये कह रहा हूँ कि Recovery जल्दी आ सकती है। अब मैं इसकी आपको आफ्टर की फ़ोटो दिखाता हूँ। आफ्टर की फ़ोटो आप नोटिस करें, आप देखें कि अगर ये वाली फ़ोटो भी पेशेंट ने अपने बेडरूम से ही भेजी है, बेडशीट के ऊपर रखे, जिससे कि ये पता चलता है कि ये फुल्ली Online Treatment है। पेशेंट ने आके हमें बिल्कुल नहीं दिखाया है, उन्होंने व्हाट्सएप पे, व्हाट्सएप का नंबर आपको दिखाई दे रहा है, उन्होंने हाई का मैसेज भेजा, उनसे दो तीन सवाल पूछे गए, उसके बाद उनसे फ़ोटो मांगी गई, उन्होंने अपने फ़ोटो जमा करवाई, उनको कस्टमाइज treatment भिजवाया गया, उन्होंने हमारी गाइडलाइंस को फॉलो किया, रिजल्ट आपके सामने है। आप देखिए इस पर डेट है पंद्रह जून, February and June, so February, March, April, May, June, four to five months में आप नोटिस कर सकते हैं कि कितनी बड़ी बड़ी ब्लैक कलर की स्पॉट्स आ रहे हैं। सेकंड जो चीज़ हमें नोटिस करनी है वो है कि नीचे की जो स्किन है वो पिंक कलर की हो गई है। पिंक होना is a good sign, it is a sign of recovery. जब आप धूप दिखाते हैं सरगन प्लस ऑइंटमेंट को लगाने के बाद और आपके वाइट स्पॉट्स जो हैं वो पिंक हो रहे हैं, it is a good sign, मतलब कि अंदर रंग बनने की प्रक्रिया जो है वो शुरू हो गई है। और वही चीज़ इस पेशेंट में हुई है। इनके अंदर नॉर्मल वाइट स्किन तो पिंक हो ही रही है, साथ साथ आप देखें सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है इसमें पेशेंट की सराउंडिंग स्किन का कलर देखें और जो पिगमेंट बन रहा है, जो बिंदियां आ रही हैं वो बिल्कुल सेम कलर की मैचिंग बिंदियां हैं, ना ज़्यादा काली हैं ना कम कम डार्क हैं, बिल्कुल मैचिंग कलर बन रहा है। And that is the power of Sargan plus ointment. And when you connect with a big team of people जिनको एग्जैक्टली पता है कि कितनी धूप दिखानी है। कुछ पेशेंट होते हैं वो बहुत ज़्यादा धूप दिखाते हैं, ज़्यादा धूप दिखाने से क्या होता है कि वो रंग काला हो जाता है, छाले पड़ जाते हैं, ब्लिस्टर्स बन जाते हैं, वो फटता है। किसी किसी ने उनको बोला है कि पहले ये you know उसमें ब्लिस्टर बनेगा, छाला बनेगा, फिर वो फटेगा, उसका पानी निकलेगा। इस तरह की ओल्ड बातें जो हैं वो हमारे देश में फैली हुई हैं, टीयर टू सिटीज़ में, टीयर थ्री सिटीज़ में। Guys it is not scientific, ऐसा कोई भी treatment नहीं होता, कोई भी treatment इतना पेनफुल नहीं होता है। प्लीज़ आप इन बातों में ना आएँ, राइट। इन पेशेंट में Recovery देखें, बिंदियाँ नीचे से निकल के आ रही हैं, बिंदियाँ बड़ी हो रही हैं, उन्होंने पूरे safed daag को जो है वो घेरना शुरू कर दिया है। And that is the very healthy sign of vitiligo recovery. मैं आपको और ऐसे केसेस दिखाता हूँ जिससे कि आपको पता चले कि कैसे Recovery आ सकती है, चाहे वो हाथ का पैच हो। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर हमें हैंड्स की Recovery दिखाओ या बाकी बॉडी पार्ट की Recovery दिखाओ, तो मैं इसी वीडियो में आपको दिखाता हूँ कि कैसे आपको पता चलेगा कि आपकी Recovery हो रही है कि नहीं। अब जो मैं फोटो आपको प्ले कर रहा हूँ वो भी आप नोटिस करें कि पेशेंट ने अपने घर से ही बेडशीट के ऊपर फोटो खींच के भेजी और इनके हाथ पे वाइट स्पॉट है यहाँ पे। और अब मैं आपको इन्हीं पेशेंट का आफ्टर का फोटो दिखाऊंगा और आप नोटिस करें कि ये जो पहले की फ़ोटो है ये है 21 फरवरी 2023 एंड जो आफ्टर की है वो है 23 मई 2024। सो फेब, मार्च, अप्रैल में अगेन थ्री टू फोर मंथ्स में पेशेंट के आप नोटिस करें कि हाथ के अंदर जो वाइट स्पॉट है, अगेन ये भी घर की ही फोटो है उनकी, जो हाथ के अंदर इनका वाइट स्पॉट है उसके अंदर ब्लैक कलर के पिगमेंट आने शुरू हो गए हैं। यहाँ पे जो बात समझने वाली है वो ये है कि हाथ की चमड़ी थोड़ी सी पतली होती है, हाथ में हमारे बाल नहीं होते हथेली पे, यहाँ पे रंग पैदा करना बड़ा मुश्किल होता है। जो पहले वाली फ़ोटो थी वो टांग की फ़ोटो थी, वहाँ बाल काले थे, इट्स अ बिग एरिया, वहाँ पे रंग बनाना ईजी है। लेकिन जो फिंगर टिप्स होती हैं, जो पाम्स होते हैं, जो सोल्स होते हैं, हमारे जो तलवे होते हैं, जो हड्डी वाला एरिया होता है, वहाँ पे रंग बनाना बहुत मुश्किल होता है, टाइम लगता है। लेकिन क्योंकि इन पेशेंट ने मेहनत करी, इन्होंने हमारी गाइडलाइंस को फॉलो किया, इनकी हथेली में भी तीन चार महीने में ब्लैक कलर के स्पॉट्स आने लग गए हैं। एंड I am sure अगले थ्री टू फाइव मंथ्स में ये जो स्पॉट्स बने हैं ये धीरे धीरे बड़े होंगे और साइड से जो पैचेस आ रहे हैं रंग भरेगा, ये श्रिंक होगा और ये कवर अप कर लेंगे और ये ऐसा कलर बन जाएगा। कलर भी आप नोटिस करें वही बन रहा है जो पेशेंट के सराउंडिंग स्किन से मैचिंग है। अब जो मैं तीसरी फोटो आपके लिए लेके आया हूँ वो पेशेंट के आप पैचेस देखिए कितने मिल्की वाइट, दूधिया वाइट हो गए हैं, इतने पुराने पैचेस हैं। अगेन पेशेंट ने अपने घर से फोटो भेज रखी है, उनके घर के फर्श की फोटो है।
आफ्टर की फ़ोटो देखें, आप ध्यान से जो इसके मार्जिन्स हैं उनको नोट करना शुरू करें। और एक और चीज़ नोट करें कि इस केस में पेशेंट के बाल जो हैं वो वाइट हैं। अब क्योंकि मैंने कहा था वीडियो के स्टार्टिंग में कि ब्लैक हेयर में Recovery फास्ट आती है, लेकिन वाइट हेयर में भी Recovery आना पॉसिबल है। बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन होता है कि क्या अगर बाल सफ़ेद हो चुके हैं तो Recovery नहीं आएगी? ऐसा नहीं है। आप नोटिस करें कि इसमें भी बिंदियाँ बननी शुरू हो गई हैं, साइड साइड से बिंदियाँ बननी शुरू हो गई हैं, बाल सफ़ेद होते हुए भी कलर आ रहा है। इसका मतलब है कि टाइम ज़्यादा लगता है, लेकिन अगर पेशेंट रिलीजियस है, पेशेंट अगर डेडिकेटेड है, अगर पेशेंट टाइम टू टाइम हमें कॉल करता है, हमसे संपर्क में रहता है। कुछ लोग जाते ही गूगल पे कमेंट कर देते हैं कि सर हमने आपसे छः महीने इलाज लिया, हमें कोई आराम नहीं आया। लेकिन ऐसा one size fits all treatment नहीं है, बहुत सारी मॉडिफिकेशन करनी पड़ती हैं, आपसे ब्लड टेस्ट करवाना पड़ता है, या आपसे आप कभी कॉल करते हो, कभी हम फॉलो अप लेते हैं, आप बताते हो कि नहीं मुझे ये उतना पिंक नहीं हो रहा है, मैं कुछ लोग धूप नहीं दिखा पाते हैं, कुछ लोगों की धूप नहीं आती है, कुछ लोग ऐसे एरिया में रह रहे हैं जहाँ बारिश हो रही है। बहुत सारी बातें होती हैं, सबको सुन के कस्टमाइज़ करना पड़ता है, लेकिन Recovery आ सकती है अगर आप जुड़े रहें, अगर आप डेडिकेटेडली treatment करवाएं। और ये तीन बिफोर आफ्टर की, मैं चाहता तो इस वीडियो को मैं as a before after treatment भी बना के वीडियो बनाता, but I wanted to show you कि थ्री टू फाइव मंथ्स में कैसे Recovery आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एंड मोर इंपॉर्टेंटली, अगर आप कहीं और से treatment ले रहे हैं और आपको थ्री से फाइव मंथ्स के अंदर आपके दाग पिंक नहीं हो रहे, नंबर वन। दूसरा, आपके दाग बढ़ना नहीं रुकते। गाइज, आप कहीं से भी treatment ले रहे हो और अगर आपके तीन से पाँच महीने, अगर आपके दाग पहले बढ़ रहे थे और तीन महीने के इलाज के बाद भी वो बढ़ रहे हैं, please it's a humble request, change your doctor, कहीं और से treatment लें। लेकिन अगर थ्री मंथ्स में अगर आपने डॉक्टर को बोला कि सर मेरे दाग बढ़ रहे हैं और तीन महीने बाद भी वो बढ़ रहे हैं, देन आपको treatment बदल लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर वो एक बार होंठों पे आ गया, नाक के नीचे आ गया, फिंगर टिप्स पे आ गया, प्राइवेट पार्ट पे आ गया, उसके बाद treatment करना बहुत चैलेंजिंग हो जाता है, क्योंकि ये ऐसे एरियाज हैं एक्रोफेशियल Vitiligo में अगर Vitiligo कन्वर्ट हो जाता है उसको ठीक करना बहुत ही मुश्किल है, उसमें एक डेढ़ साल भी लग सकता है। तो इसलिए अच्छी संस्था से इलाज करवाएं। दो नंबर आपको दिख रहे हैं, एक कॉल के लिए, एक व्हाट्सएप के लिए। टाइम ना वेस्ट करें, आज ही अपने व्हाट्सएप पे हाई का मैसेज भेजें और अपनी फ़ोटो जमा करवाएं और घर बैठे-बैठे ही अब आप रिजल्ट्स पा सकते हैं। आज की वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगर बातें इंटरेस्टिंग लगी हों, रिकवरीज अच्छी लगी हों, इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो, तो प्लीज़ एक थम्स अप कमेंट में ज़रूर डालें और कोई क्वेश्चन है तो पूछना ना भूलें। मैं कोशिश करूंगा कि मैं कमेंट सेक्शन में उसका आंसर दूं। धन्यवाद।